अब तक तो हम लोगों को अनपढ़ बना करके रखा गया और झूठा इतिहास हम लोगों को बताया गया, परंतु सत्य ये है कि जो इतिहास पढ़ाई जा रही है वो इतिहास ही झूठा है। जो ग्रंथ पढ़ाई जा रही है वो भी काल्पनिक है। कि हमारे को जनगणना में ये धर्म कोड कॉलम क्यों नहीं दिया जा रहा है, इसके पीछे एक सबसे बड़ा रहस्य है।
क्योंकि हम अपने रीति रिवाज, परंपरा, धर्म और हमारी जो कस्टमरी लॉ है वो हर समाज से जुदा है। वो जो TRIBEL सब प्लान का जो पैसा होता है वो जनगणना के आधार पर इशू होता है। उसमें हमारा एजुकेशन है, डेवलपमेंट है, रोजगार है, एम्प्लॉयमेंट है और व्यवसाय के लिए हो, चाहे एग्रीकल्चर के लिए हो, चाहे स्वास्थ्य के लिए है, वो सारी चीज़ें उस पर डिपेंड करता है। हमारे देश में हम लोग आज 15 से 20 करोड़ हैं और सरकार आज भी हमें 8 से 8.5 करोड़ अनुमानित बजट के हिसाब से देती है। तो ये हमारा बहुत बड़ा नुकसान है। इस चीज़ को हम लोग समझ नहीं पा रहे हैं। अगर सरकार ऐसा कहती है तो अपनी रिपोर्ट जारी करे हर साल की कि हमने डेवलपमेंट के लिए इतना काम किया हुआ है, इतने आदिवासियों का विकास हुआ है।
केंद्र सरकारें और राज्य सरकारें आदिवासी धर्म कोलम की मांग को नहीं मानती है तो हम जहाँ जहाँ आदिवासी निवास करता है उन क्षेत्रों तक इस बात को लेके जाएंगे और पूरे समुदाय को एक, एक मंच पे लाएंगे।
नमस्कार, मैं पूजा, आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. इस वक्त मैं मौजूद हूँ, अ, JANTAR MANTER और यहाँ पर आदिवासियों की जो मांगे हैं उसको लेकर यहाँ प्रोटेस्ट हो रहा है। तो जानते हैं, हमारे साथ हैं भुवन सिंह कोराम जी, उन्हीं से जानते हैं कि क्या कुछ मांगे हैं और क्यों यहाँ पर आए हैं। सर, अ, क्या कुछ मांगे हैं आदिवासियों की और क्यों प्रोटेस्ट करना पड़ा आपको यहाँ पे?
ये मुख्य हमारी जो मांगे हैं वो है हमारी जो आने वाले सेंसस में 2021-22 में जो सेंसस होना है उसमें हमें अलग पृथक कॉलम मिले और हमारी जो जनगणना है इस देश के जो जनजाति वर्ग के जो हमारे समुदाय हैं, आदिवासी समुदाय हैं, उनको उनकी जो जनगणना है वो पृथक होना चाहिए और एक अलग अलग जो कॉलम है उसमें हम TRIBEL ऑब्लिक आदिवासी के नाम से हम एक कॉलम चाह रहे हैं, जिसे हम धर्म कोड के नाम से भी जानने जा रहे हैं, रिलीजन कोड जो है उसी की हमारी डिमांड है।
तो सर, मतलब क्या सरकार आप लोगों के लिए, मतलब जितने भी आदिवासी है, क्या उनके लिए उनके ह-, अधिकारों को, उनके अधिकारों का हनन कर रही है कहीं ना कहीं, क्या ऐसा कुछ है?
बिल्कुल, हम आज़ादी के बाद से पूरा हनन हो रहा है, क्योंकि हमारे जितने भी संवैधानिक जो राइट्स हैं उसे आज तक इम्प्लीमेंट नहीं की है सरकार ने, चाहे वो कांग्रेस सरकार हो चाहे वो बीजेपी की सरकार हो। और उसी की हमारी डिमांड है, क्योंकि हमारी जो जनसंख्या है वो जनसंख्या इस देश में आज तक स्पष्ट नहीं है। यही सबसे बड़ी विडंबना है। और जबकि अंग्रेजी शासन में उन्नीस सौ अठारह सौ इकहत्तर से लगातार अठारह सौ उन्नीस सौ इकतालीस तक हमारी जनगणना अलग होते रही।
देश आज़ाद होने के बाद में उन्नीस सौ इक्यावन में भी हुई, जैसे शेड्यूल ट्राइब के कॉलम पे हुई थी, लेकिन उसके बाद से वो हमारी जो पृथक जनगणना है वो ख़त्म कर दी गई, हमारा जो कॉलम है हटा दिया गया। तो वहाँ से हमारा हमारी जो दुर्गति है वहीं से स्टार्ट हो रही है, क्योंकि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन राइट है तो वो हमें नहीं मिल रहा है, क्योंकि हमारी जो आइडेंटिटी जो कॉन्स्टिट्यूशन में है वो पृथक रूप से है, क्योंकि हम अपने रीति रिवाज, परंपरा, धर्म और हमारी जो कस्टमरी लॉ है वो हर समाज से जुदा है। उसी आधार पे हमारे जो आइडेंटिटी अलग है और इसी आइडेंटिटी के तहत हम लोग इस देश में आदिवासियों की जो जनगणना है वो पृथक कराने के लिए धर्म कोड की मांग कर रहे हैं। यही हमारा मुख्य एजेंडा है, उसी को लेके हम यहाँ धरना प्रदर्शन कर रहे हैं।
अच्छा सर, सरकार तो कहती है कि आ, सबको हम जो है समानता का अधिकार दे रहे हैं, सबको हम जो है जनगणना में रखते हैं, मगर क्या कहीं ना कहीं आदिवासी और पिछड़े लोग हैं उनको वाकई में जनगणना से जो है अलग रखा जाता है?
बिल्कुल। बिल्कुल।
क्या वाकई कोई गड़बड़ झाला चल रहा है?
जी बिल्कुल, ये गड़बड़ उसी समय से हो रहा है उन्नीस सौ इक्यावन के बाद से, क्योंकि TRIBEL के विकास के लिए जो केंद्र, केंद्र, केंद्रीय आयोग जो है वो जो TRIBEL सब प्लान का जो पैसा होता है वो जनगणना के आधार पे इशू होता है। उसमें हमारा एजुकेशन है, डेवलपमेंट है, रोजगार है, एम्प्लॉयमेंट है, और व्यवसाय के लिए हो, चाहे एग्रीकल्चर के लिए हो, चाहे स्वास्थ्य के लिए है, वो सारी चीज़ें उस पर डिपेंड करता है। और वो बजट अगर हमें अनुमानित आधार पे मिले तो ये तो हमारे लिए बहुत बड़ा एक शोषण का रीजन बनता है, क्योंकि हमारे देश में हम लोग आज 15 से 20 करोड़ हैं और सरकार आज भी हमें 8 से साढ़े आठ करोड़ अनुमानित बजट के हिसाब से देती है। तो ये हमारा बहुत बड़ा नुकसान है, इस चीज़ को हम लोग समझ नहीं पा रहे हैं। इससे हमारे जो रिलीजन है जिससे वो भी स्पष्ट सुनिश्चित होता है। तो यही हमारा सबसे बड़ा कहना चाहिए, हर जगह जो प्रेजेंटेशन में है जो भाग हमारा होना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा है। बस यही हमारी मांग है।
मगर सरकार कहती है कि हम आदिवासियों को साथ लेके चल रहे हैं, उनके लिए हमने बहुत कुछ काम किए मध्य प्रदेश में भी, जो इस तरीके से वो बताते हैं कि सरकार ने बहुत काम किया है इन लोगों के लिए। क्या ये सब फिर मतलब सत्ता में रहने के लिए ये सब बोला जाता है?
जी हाँ, ये बिल्कुल सत्ता में रहने के लिए ऐसे बरगलाने की जो बातें होती है, ज़मीनी स्तर का कोई डाटा पेश नहीं करती सरकार कि हमारा हमने इतना बजट खर्च किया है, उसमें हमने इतना डेवलपमेंट किया है, ऐसी रिपोर्ट आज तक जारी नहीं हुई है। अगर सरकार ऐसा कहती है तो अपनी रिपोर्ट जारी करे हर साल की कि हमने डेवलपमेंट के लिए इतना काम किया हुआ है, इतने आदिवासियों का विकास हुआ है, ये वाली बात सामने रखना चाहिए, तब हम माने कि तो आपकी जो आप मंचों से बोल रहे हैं और जो चुनाव में बड़ी-बड़ी घोषणाएं करते हैं कि हम आदिवासियों के लिए कर रहे हैं, तो उसको उसकी सार्थकता तब सिद्ध होगी।
तो यानी कि कहीं ना कहीं सरकार आपके अधिकारों को लेकर जो है अनदेखी कर रही है।
जी जी बिल्कुल, हमारी आज़ादी के बाद से जितनी भी सरकारें आई सबने हनन किया है, और इसका कारण भी रहा है कि हमारे जो हमारी जो कहना चाहिए समाज का जनप्रतिनिधित्व है, जो पॉलिटी, POLTICS है, वो बहुत कमज़ोर है और वो पूरी पूरी गुलाम व्यवस्था में रहती है और ऐसे लोगों को ही वो चुन के लाती है पार्टियों से जो उनसे दबे कुचले होते हैं और जो मुंह नहीं खोल पाते हैं, अपनी बातों को रख नहीं पाते हैं, अपने समाज के लिए आगे बात नहीं कर पाते हैं। इसलिए हमारे कभी संसद पे या विधानसभा में कभी किसी प्रकार की हमारी ज्वलंत समस्याओं को लेकर आवाज़ नहीं उठाता कोई।
सर, अभी आपने धर्म कोड की बात की तो क्या कुछ है इस धर्म कोड में?
जी, धर्मकोड से ही तो हमारा सारी चीज़ें अलग होती है। हमारी जनगणना अगर धर्मकोड के नाम पे अलग होगी तो हमारे पूरा देश में सुनिश्चित स्थान होगा। बजट हमारा सुनिश्चित जितना हमारा जनसंख्या उसके आधार पे तय होगा, हमारा रिजर्वेशन उस हिसाब से तय होगा। हमारे को शिक्षा का अधिकार है, स्वास्थ्य का अधिकार है, उसके लिए जो बजट आएगा वो हमारा कंप्लीट आएगा और कहीं ना कहीं हमें उसका फ़ायदा मिलेगा। उसी चीज़ से हम वंचित हो पा-, हो रहे हैं, यही हमारी सबसे बड़ी समस्या है।
चलिए, अभी जो है हमने कोराम सर से बात की और अभी और भी लोग हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी हम बात करने की कोशिश करेंगे। अच्छा, क्या कुछ समस्याएं हैं सर यहाँ पर, किस लिए आए हैं, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम काशीनाथ पेंद्राम है, मैं दिल्ली से ही हूँ और यहाँ का धर्मगुरु हूँ।
तो क्या कुछ समस्याएं आ रही हैं आदिवासियों को? इतने टाइम बाद जागने का जो इतना होश आया, इससे पहले कभी अपने लिए आवाज़ें नहीं उठाई, क्या है?
कहते हैं कि जब जागा तभी सवेरा। अब तक तो हम लोगों को अनपढ़ बना करके रखा गया और झूठा इतिहास हम लोगों को बताया गया, परंतु सत्य ये है कि जो इतिहास पढ़ाई जा रही है वो इतिहास ही झूठा है। जो ग्रंथ पढ़ाई जा रही है वो भी काल्पनिक है। इसलिए आज जो जगह हैं वो अंबेडकर साहब की वजह से और जयपाल मुंडा की वजह से जगह हैं, क्योंकि उन्होंने जो संविधान में जो सत्यता को दिखाया है, दर्शाया है, उससे अब जागृति बढ़ रही है और उसको जो हमारे बच्चे जो पढ़ करके जो फॉलो कर रहे हैं उससे सरकार की परेशानी बढ़ रही है। आपको ये जान करके ये बड़ी हैरानी होगी कि हमारे को जनगणना में ये धर्म कोड कॉलम क्यों नहीं दिया जा रहा है। इसके पीछे एक सबसे बड़ा रहस्य है कि इस देश को हिंदुस्तान बनाने के लिए, हिंदू को जनसंख्या बढ़ाने के लिए ये धर्म कोड कॉलम नहीं दिया जा रहा है, ताकि जितने भी S C, S T, O B C हैं ये हिंदू नहीं हैं और इनको हिंदू बनाया जा रहा है और हिंदू बना करके इसको जनसंख्या दिखा करके इस, इसको हिंदुस्तान बनाने की तैयारी कर रहे हैं, जिसमें इन लोगों ने अभी जो हमारे कानून मंत्री जैसे रवि-, रविशंकर जी, उन्होंने दिखाया भी है कि हम लोगों ने ये कानून बनाया है, मनुस्मृति के बाद उसको रिफाइंड करके इन लोगों ने बनाया हुआ है। ये सारे कुछ अपना तैयारी करके बैठे पड़े हैं और हम लोगों को किसी प्रकार से इसको जो है दोहन करके षड्यंत्र के तहत जो है ख़त्म करना है। और ये चीज़ें हम लोग जान चुके हैं और पढ़ भी चुके हैं, इसलिए आज JANTAR MANTER पर कई सालों से ये धरना प्रदर्शन यहाँ पर चल रहा है।
क्या वाकई में मनुस्मृति लागू करने के पीछे जो है और बाबा साहब का जो संविधान है वाकई में उसे ध्वस्त किया जा रहा है क्या? ऐसा कुछ हो रहा है देश में?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। संविधान को क्यों ध्वस्त किया जा रहा है? संविधान को आज से नहीं, ये लोग जब भी आए हैं इसी इसी पार्लियामेंट के सामने, इसी JANTAR MANTER पे संविधान का प्रति जलाया गया और सारे यहाँ पे पुलिस बैठी हुई थी, एक भी आदमी को गिरफ्तार किया नहीं किया, क्योंकि ये लोग सब उसे प्रशासन से और शासन से, नेता से, अभिनेता से सब मिले हुए हैं और ये लोग सब कुछ होते हुए क्या एक आदमी को गिरफ्तार किया गया? उसमें जितने जलाने वाले थे वो लोग नहीं थे, उनको उनको सजा नहीं होनी चाहिए। लेकिन हमारे साथ ये लोग इतना ज़्यादा अत्याचार इसलिए कर रहे हैं, जब भी कोई हमारा आदमी बोलता है उसको नक्सली घोषित कर दिया जाता है, जब भी कोई मुसलमान बोलेगा उसको आतंकवादी घोषित कर दिया जाएगा, नक्सली घोषित कर दिया जाएगा। ये है हमारे देश के मनुस्मृति। ये सबसे बड़ा मनुस्मृति का एक चिन्ह है, पहचान है कि जहाँ पर भी आप अपने हक और अधिकार के लिए बोलोगे आपको किसी न किसी तरह से नक्सलाइट कर दिया जाएगा, नक्सली कह दिया जाएगा, आतंकवादी कह दिया जाएगा, खालिस्तानी कह दिया जाएगा। अब तो ये पूरा प्रोपेगेंडा इनको लोगों को समझ में आ गया है और ये लोग को खत्मा तो उत्तर प्रदेश से होना ही था, लेकिन ईवीएम की वजह से जो कुछ भी हुआ हुआ ये सारा दुनिया जानता है। लेकिन अब जो हो रहा है, जो हम लोग बोल रहे हैं तो बुलडोज़र चल रहा है, जैसे शिवराज जी वहाँ पर बुलडोज़र चला रहे थे, उत्तर प्रदेश में अपना YOGI बाबा चला रहे थे, उसी तरह से यहाँ पर भी नगर निगम चला रही है। तो ये इनका पहचान है कि हमें हिंदुस्तान
वहाँ बोला गया ना कि वहाँ तो मतलब पत्थरबाजी कर रहे थे वो लोग, तो उन्हीं के ही क्षति पहुंचाई है, उन्हीं के घर तोड़े गए हैं जो दंगा कर रहे थे।
ये दंगा करने का साजिश तो पहले से रची गई थी, ये तो सबको मालूम है, लेकिन दंगा कौन करवाया और जो हमारी मीडिया जो बता रही है वो बिल्कुल उसका उलट बता रही है। आप बताइए कि जब पत्थर आप हमारे घर पे चलाएंगे तो वो पत्थर हम आप बैक भी तो कर सकते हैं ना। ये चीज़ें हैं, है ना, ये चीज़ें सब गलत है। तो ये सारे ये सारे नौटंकीबाजी किया जा रहा है और हम लोगों के प्रति ये एक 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 करके हम लोगों को तोड़ा जा रहा है, है ना, एक एक करके तोड़ा जा रहा है कि पहले मुसलमान को तोड़ा जाएगा, फिर एस सी एस टी को तोड़ा जाएगा और तोड़ करके ये हिंदुस्तान बनाने की ये साजिश चल रही है।
के पास भी आऊंगी अभी। तो मतलब साजिश के तहत ये सब कुछ किया जा रहा है, बुलडोज़र बाबा भी इसीलिए।
जी, इसीलिए सारा इसीलिए हो रहा है, सारा इसीलिए बुलडोजर चल रहा है कि ताकि ये लोग अपना हक अधिकार की मांग ना करें।
अच्छा, तो यहाँ पे अभी जो है JANTAR MANTER बैठे हैं मांगे लेकर, तो अगर यहाँ से कहाँ तक पहुँचाएंगे अपनी आवाज़ को?
अपनी आवाज़ हम यहाँ से पार्लियामेंट तक पहुँचाएंगे, सुप्रीम कोर्ट पहुँचाएंगे और उसके बाद हम लोग इंटरनेशनल कोर्ट में जाएंगे।
ये सब कदम रहेंगे आपके?
रहेंगे, बिल्कुल रहेंगे।
और जब इस इधर ही यहीं पर ही आपको यहाँ पर पकड़ लिया गया, यहीं से आपका ध्वस्त कर दिया गया ये प्रोटेस्ट तो
ये तो हो ही रहा है, लेकिन हम लोग तो तैयार है ना। जेल भरो, भेजो, कितना तुम भेजते हो, वैसे भी भेज रहे हो ना। जब 10 साल के बच्चे को और 60 साल के बुढ़िया को ये लोग नक्सली कहते हैं कि ये गोली चला रहे हैं, हैं, ऐसा भी तो मध्य प्रदेश में और छत्तीसगढ़ में हो रहा है। तो ये तो इनकी नौटंकी तो सबको जानता है, और इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने इनको इतना डांटा है, ललकारा है कि ये जो तुम्हारी एक एक बता दो कि ये ये आतंकवादी कैसे हुए, कुछ तो तुम्हारा होगा कि हाँ इस तरह का होगा तो ये आतंकवादी होगा, लेकिन इन लोगों ने ऐसा कुछ नहीं किया है, क्योंकि इन लोगों के पास शासन प्रशासन सारा,
उनके हाथों में पत्थर था तो वो आतंकवादी हैं।
हाँ जो भी अगर बोलेगा तो वो आतंकवादी है, है ना, ये इनका रूप है।
अच्छा, अभी और भी लोगों से हम बात करेंगे। अच्छा, क्या कुछ है यहाँ पर और कब क्या कदम रहेंगे अब आगे आप? यहाँ पे अभी सुनवाई नहीं हुई।
सबसे पहले तो आपके न्यूज़ चैनल को बहुत बहुत धन्यवाद। आने वाले समय में जिस तरीके से दादा ने बताया कि हमारे हमारे कदम रहेंगे कि हमें सुप्रीम कोर्ट जाना होगा, सुप्रीम कोर्ट के बाद में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जाना होगा, और अगर उसके बाद में भी केंद्र सरकारें और राज्य सरकारें आदिवासी धर्म कॉलम की मांग को नहीं मानती है तो हम जहाँ जहाँ आदिवासी निवास करता है उन क्षेत्रों तक इस बात को लेके जाएंगे और पूरे समुदाय को एक एक मंच पे लाएंगे।
तो आपका जो ये आंदोलन है क्या किसानों की तरह लंबा चलेगा या ध्वस्त हो जाएगा?
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल किसानों की तरह लंबा चलेगा और आने वाले समय में
आपके आपके जज्बे ठंडे तो नहीं पड़ जाएंगे?
नहीं पड़ेंगे, बिल्कुल नहीं पड़ेंगे। हाँ हाँ बिल्कुल नहीं पड़ेंगे।
मैं भी यही हूँ, आप भी
हाँ।
अब ठंडे जब तक थे तब तक थे, अब ठंडे नहीं होंगे।
ठंडे नहीं होंगे।
अब ठंडे नहीं होंगे।
अच्छा, इतने टाइम बाद क्यों जागे हैं?
क्यों? जब पहले पहले जानकारियाँ नहीं थी तो जागे नहीं, अब जानकारियाँ हुई हैं तो जागे हैं हम।
इससे पहले नहीं जागे आप लोग? अब कैसे जानकारी हुई?
धीरे धीरे जानकारियाँ हुई हैं, पहले कैसे वो जानकारी हो जाती थी। आदिवासी जंगल में रहता था, जानकारी नहीं।
कितना जाग चुके हैं, कितना जाग चुके हैं अपने आदिवासी लोगों को लेके?
अब तो लगभग लगभग पचहत्तर परसेंट तो जाग ही चुके हैं।
वाकई में क्रांति आ जाएगी, ला देंगे क्रांति।
क्रांति आ जाएगी, ला देंगे जी, अगर हमारा हक नहीं मिला तो तो
चलिए देखते हैं। हक नहीं मिला, हक तो वैसे भी मिलने वाला नहीं है, हक तो
नहीं मिलेगा तो आई क्रांति, हंड्रेड परसेंट आई क्रांति, उसे कोई नहीं रोक पाएगा, चाहे YOGI जी हो चाहे मोदी जी हो, चाहे
देखिए इतनी कड़ी धूप है और कहीं आपके ये जज्बे ठंडे ना पड़ जाए।
नहीं पड़ेंगे। अब हम तैयार हैं।
ठीक है, तो अभी हमने इन लोगों से बात की और जाना क्या कुछ इनकी समस्याएं हैं धर्म कोड को लेकर, जैसे कि आदिवासियों को हमेशा से अलग थलग किया जाता है रहा है और सरकार जो है दावे और सत्ता में बने रहने के लिए उनकी जो अधिकार हैं, उनकी मांगे हैं, उनको लेकर हमेशा से ही बरगलाती आई है। वही सब हमने अभी जाना इन लोगों से और आगे कह रहे हैं ये लोग इनकी डिमांड जो है, मांग जो है, आगे सुप्रीम कोर्ट तक भी जाने को तैयार हैं और इनके जो जज्बे हैं वो ठंडे नहीं पड़ने वाले हैं। अब देखने वाली बात है ये कि देखते हैं कब तक अपने जज्बों को लेकर यहाँ प्रोटेस्ट पर बाकायदा यहाँ पर बने रहेंगे। तो जब तक के लिए देखते रहिए JANHIT AWAZ. नमस्कार।